और जब भी आप कहीं पे जॉब के लिए जाते हैं, जब भी आप मार्केट के अंदर एक्सपीरियंस लेने जाते हैं, तो आपसे अगर कोई पूछता है कि क्या आपने पीछे कोई काम किया है, तो आपको ये ना बोलना पड़े कि सर मैं तो फ्रेशर हूँ। क्या सर मैं तो फ्रेशर हूँ, क्योंकि फ्रेशर की आज वैसे भी मार्केट के अंदर कॉर्पोरेट में इज्जत नहीं है। ये तो आपको भी पता होगा, जहाँ पे अगर आप बोलोगे कि हाँ मैंने तीन इंटर्नशिप करी है, तो वहाँ पे आपकी सैलरी अगर पंद्रह हजार देना था तो सामने वाला बीस हजार रुपए देगा आपको। बट अगर आपने बोल दिया कि सर मैं तो फ्रेशर हूँ, तो पंद्रह हजार देने वाला था दस हजार रुपए देगा आपको, है ना। तो इंटर्नशिप का सबसे पहला पर्पस है कि आपको एक्सपीरियंस मिले। नाउ इस इंटर्नशिप में क्या-क्या चीजें होने वाली है, थोड़ा सा मैं आपको टू द पॉइंट बताता हूँ। चैट बॉक्स को ओनली मी पे किया हुआ है ताकि आपको डिस्टर्बेंस ना हो, आप मेरे कंटेंट पे ध्यान दो। पहली चीज हम पता लगाने वाले हैं कि हमारे इस इंटर्नशिप का पर्पस क्या है, क्यों कर रहे हैं हम ये इंटर्नशिप, क्या फायदा होगा आपको, ठीक है ना। तो पहली चीज क्या जानने वाले हैं, पर्पस क्या है। लिखते चलना सारी एक चीजें, क्योंकि अगले तीन दिन तक हम साथ में रहने वाले हैं, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, दूसरी चीज है कि इस पूरे इंटर्नशिप का स्केड्यूल क्या है। यार एक बात बताओ, अगर आप कैमरा वैमरा ऑन कर लो तो मजा ही ना आ जाए। मुझे भी ऐसा फील होने लग जाए कि मैं लैपटॉप से बात नहीं कर रहा, मैं इंसानों से बात कर रहा हूँ, है ना। मुझे भी बताने में बड़ा मजा आए। मतलब अगर कैमरा ऑन हो जाता, अगर ऐसी फीलिंग होती कि ये मेरी सास तो है नहीं और इससे मुझे शर्म भी नहीं, तो मजा ही आ जाता, आपको भी आ जाता, मुझे भी आ जाता। तो चलो फटाफट से इज्जत से कैमराज ऑन कर लो। पता तो लोगे भाई one thousand people are with us currently, one thousand people, मजाक नहीं होता, एक कमरे में भर दिया गया ना, पैर रखने की जगह नहीं होगी, इतने लोग हैं हमारे साथ अभी जूम पे, और बाकी के बचे हुए लोग हमारे साथ यूट्यूब पे भी कनेक्टेड है। अच्छा, host has disabled the camera, is it the problem? नहीं तो ऐसा तो नहीं है। एनीवेज, जितने लोग कर सकते हैं बिल्कुल करें, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो दूसरी चीज हम पता लगाने वाले हैं कि स्केड्यूल क्या है, डे वन पे क्या होगा, डे टू पे क्या होगा। आज तो देखो ओरिएंटेशन है, आज तो सिर्फ आपको पता लगने वाला है कि पर्पस क्या है, क्यों करवा रहे हैं, आपको बेनिफिट्स क्या मिलेंगे, ठीक है। लेकिन डे वन कल है, डे टू परसों है, डे थ्री हमारा चौथे रोज है, ठीक है। तो इनका स्केड्यूल क्या है, कैसे कैसे काम करना है, आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हो, कैसे सर्टिफिकेट मिलेगा, कैसे लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा, वो सारी बातें आज बताने वाला हूं मैं, ठीक है। और तीसरी चीज वही अगेन इसी में इंक्लूड हो गया कि आपके बेनिफिट्स क्या क्या है, क्योंकि इंसान एक ऐसी प्रजाति है कि अगर उसको अपना फायदा ना पता हो तो वो अपने घर से भी ना निकले, है ना। जैसे घर से निकलते हैं सुबह ठंड के टाइम पे, इंसान रजाई के बाहर निकलने से पहले अपनी उंगली निकालता है कि एक बार टेम्परेचर चेक कर लूं, ज्यादा सही है, और अगर उसको लगता है सही है फिर वो बाहर निकलेगा। तो इंसान को अपना बेनिफिट चाहिए कि मेरा को मेरा फायदा बताओ। तो आपको आज के सेशन के अंदर आपको अपना फायदा बताने वाला हूं। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले पता लगाएँगे पर्पस क्या है, और पर्पस के लिए मैं आपको सुनाने वाला हूँ छोटी सी कहानी, बहुत ज्यादा रिलेटेबल है, आपको एकदम कहते हैं ना हिट करेगी, आपके होश उड़ जाएँगे जब मैं कनेक्ट करूँगा इस स्टोरी को। ध्यान से सुनना, हाइपोथेटिकल है थोड़ी सी लेकिन मजेदार है। होता क्या है, एक बार जंगल के अंदर, एक जंगल में, पहले तो एक पिक्चर देखो, मैं एक पिक्चर दिखाऊँगा उसके बाद आपको कहानी सुनाऊँगा। एक फोटो देख लो पहले।
कितने लोगों को मेरी स्क्रीन दिख रही है? एवरीबॉडी?